नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे श्रेणिया का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है श्रेणिया का इंग्लिश मीनिंग होता है categories, category, range और class इसे हम example से समझते हैं then we would put the categories into two to three columns उदाहरन, फिर हम श्रेणियों को दो से तीन कॉलम में रखेंगे इसे के साथ इस वीडियो में बस इतना ही अब आप मुझे comment box में बताईए क्रामागत का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है Thank you